अब साथ नहीं छे सेंट्रों पर परिक्षा होगी पलामू केंदर के अभ्यारती अन्य सेंट्रों पर दोड लगाएंगे और हर केंदर पर रोज तीन हजार अभ्यारती दोड में शामिल होगे किसी भी परस्तिती में सुवे 9 बजे के बाद दोड नहीं होगी सभी मेडिकल की सुविधाएं होगी हर जगा पर केंदरों पर परियाब संख्या में और रक्तचाप मापने की मशीन होगी 22 अगस से 2 सितंबर तक चली शारीरिक दक्स्ता परिक्षा में 13 अभ्यारतियों की मौत हो गई है सेंटर्स पर केंदरों पर परियाब संख्या में और रक्तचाप मापने की मशीने होगी 22 अगस से 2 सितंबर तक चली शारीरिक दक्स्ता परिक्षा में अब तक 13 से उपर अभ्यारतों की मौत की सुचना है वही जारकन पुपाद सिपाही भरती दौर फिर से शुरू होगी नय नियम और नय समय के साथ बहाले के प्रक्रिया शुरू की गई है शारीरिक परिक्षा को लेकर केंदरों में किये गए कई बदलाओ अब साथ नहीं 6 सेंटरों पर परिक्षा होंगी पलामो केंदर के अभ्यारती अब अन्य सेंटरों पर दौर लगाएंगे हर केंदर पर रोज 3000 अभ्यारती दौर में शामिल होंगे तो फिर से दौर शुरू किसी भी परिसिती में दौर सुबह 9 बजे के बाद नहीं होगी सभी मेडिकल के सुपधा उपलाग रहेंगे केंदर पर केंदर पर परियाप संख्या में ओक्सेमिटर और अक्तचाप मापने वाली मशीन रहेंगी 22 अगस से 2 सितंबर तक शालिरिक दक्सता परिक्षा चरेगी और जहरकन उत्पास सिपाही भरती दौर आज फिर से शुरू होगे है तो नए नियाम और नए समय के साथ बाहली की शुरूआत होगे शालिर परिक्षा को लेकर केंदरों में किये गए कई बदलाओं अब साथ नहीं 6 सेंटरों पर परिक्षा होगे बलामो केंदर के अभ्यार्थी अब अन इस सेंटरों पर दौर लगाएंगे तबाम जनकारिक लिए दीपक इस वक्त हमारे साथ जोड़ चुके हैं दीपक फिर से बाहली की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है कि यूद्ध होंगे क्या कुछ नए नियम है कि चिंटा का विशह है तेरा से ऊपर अभ्यार्थी कि माथ हो चुकी आएससे विड़ली भी डर्ड़े हुए सहमे हुए अब तक कि कि क्या कुछ नए नियम हो लिए इस दौर को लेकर ale कि बिल्कूल समय सारनी में बदलाओं के साथ नई विवस्था के तहट जो है आज से दुबारा उत्पाद सिपाही बहाली की परिक्रिया को सुरू किया गया है पहले कुल साथ सेंटर पर दोड़ लगाया जाता था लेकिन आज से जो नई परिक्रिया के तहट नई विवस्थ हुआ है दोड़ा लगान के लिए पोंचे हुए है और दोड़ी ंवेस्था के तहत जिती ही four जो हाद हाँ दोड़ कि राजा आ जाना है इसके तक वह दोड़ को चीहां घरते हैं और फोगषए उतने ही सफ्वर्ण में उमस भरेवी गर्मी से लोगों को परेसान होना पड़ता था और जिस तरीके से ब्लड प्रेसर बढ़ जाने की वज़े से चकर खाकर गिर जाते थे और कई ऐसे मामले सामने आएं कि एक दर्जन सधी की वाओं की जो मौत है वो इसके कारण हुई है तो इसको ले करके कई सब्सक्राइब तक जो है दोड की परिक्रिया को अस्तगीत किया गया था और आज से समय सारनी में बदलाओ के साथ नई व्यवस्ता के तार तो यहां पर बड़ी संक्या में जो युवा है वो यहां पर पूछे हुए हैं अगर स्वीधा की बात करें तो खास तोर पे रक्त के तोर फल के तोर पे वो दिया जा रहा है इसके अलावा तमाम चीजों की मॉनिटरिंग जो है वो खुद गरामी नेस्पी यहां पर करते हुए नजर आ रहे हैं जो तस्विरों के माधम से भी देख सकते हैं तो और रक्षा सवाल ऐसे में यह उठ रहा है कि देखे दौर के दूरी को लेकर के भी विपक्ष लगतार सवाल उठाती रही कि दस किलोमेटर की दौर है इस वज़त से भी लोग अभियरती परिशान हो रहे तो क्या दूरी में भी कुछ बदलाओं किये गए हैं कि उतना ही है जी बिल्कुल समय सारनी में बदलाओं किया गया है और जो नई विवस्था के तहद जो ओक्सी मीटर और रक्षा पापने वाली मसीन और तमाम तरह की जो चिकिसा विवस्था उपलब्द कराने की जो विवस्था के तहद जो है शुरुआत की गई है जो समय सारनी है उसमे बदलाव किया गया है लेकिन जो दोड़ के लिए जो एक मापदंड त्यार किया गया है कि एक घंटा में 10 किलोमीटर दोड़ना है तो वही मापदंड है अभी भी कि एक घंटा में 10 किलोमीटर दोड़ लगाना है और एक घंटा के भीतर 10 किलोमीटर की अगर दोड़ लगाते के तौह कहीं न कहीं सफल हो जाएंगे उसके बाद आगे की जो पर कि शरू की गए है कि यह घंटा में 10 किलोमेटर डोड़ना है वही सिर्फ इतना किया गया कि पहले जहाँ दोपहर के वक्त भी दोड़ाये जाता था उसमें बदलाव किया गया है जो कि सुबह 9 बजे तक ही जो है वो दोड़ लगाया जाना है तो 2 बजे तक ही दोड़ कराये जा रहा है और चिकित्सा विवस्था में खास तोर पे जो है बदलाव किया गया है पहले जो चिकित्सा व अभ्यार्थी अगर चक्र खाकर गिर जाते हैं कोई हाथसा होता है तो उन्हें ततकाल जो है चिकित्सा विवस्था जो है वो मुहया कराया जाए तो यह तमाम विवस्था है चुकि जिस तरीके से मामले सामने आए जो तोड़ की प्रिक्रियार शुरू की गई उसके बाद ल चरम पर है लगाता रहा आरोग परत्यारोग खास तोर पर जो विपक्ची पार्टी भाजपा है वो सरकार को गेरते हुए नजर आ रही है लेकिन जिस तरीके से यह पूरे मामले सामने आया उसके बाद कई दिनों तक जो है दोड़ की परिक्रिया को अस्थगीत कराया गया अस्थगीत रहा और आज से जो है नई विवस्था के तहट दोड़ की परिक्रिया को सुरू किया गया है तो अभी तक जो आज से परिक्रिया सुरू हुई है फिलाल कोई ऐसी सुचना नहीं आई है खास तोर पे मोहसं भी आज महरबान है कि आकास में बादल चाय हुए है चल रहे है तो इसे युवां को बड़ी रहत मिल रही है और जो समय के अंदर जो है कई युवां जो है वो दोड़ लगाकर चल्फल रहा है ये घंटा में जो किनोमेट लगानी की जो निमामली है उसी कितात वन यह क्योद्वार लगाया जा botti जीड़े लगा तब साथ नहीं छे संट्रों पर दोड़ के सारे कई सारे नियमावली को भी बतला गया है हर केंद्र पर रोज तीन हसार अफ्यार थी अब दोड़ेंग पर लाइक अंड शेर वीडियोस सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन निउस लावन भार सच है तो दिखेगा